नमस्कार, Today's GK प्रोग्राम में आपका स्वागत है। इस नई पहल के जरिए हम रोज की खबरों में से कुछ सवाल बनाएंगे और उन्हें यहाँ डिस्कस करेंगे। ये सवाल वैसे होंगे जो UPSC में कई बार सीधे पूछ लिए जाते हैं या फिर कथन के रूप में पूछे जाते हैं। इसके अलावा state PCS, IES, SSC, bank PO, railway, UGC NET, CDS, CAPF, NDA जैसी परीक्षाओं में सीधे-सीधे ऐसे सवाल पूछ लिए जाते हैं। तो चलिए आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। शुरुआत करते हैं कल के प्रैक्टिस क्वेश्चन से। कल हमने आपसे पूछा था, हाल ही में वीके कृष्णा मेनन पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? Vipul Verma, Prabhat Sahni, GD Robert Govender या वजाहत एस खान। दक्षिण अफ्रीका में एक भारतीय मूल के पत्रकार जीडी रॉबर्ट गोवेंडर को यूके में 2019 वी के कृष्णा मेनन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। यह पुरस्कार उन्हें डीकोलोनाइज्ड पत्रकारिता के अग्रणी के रूप में उनके उत्कृष्ट योगदान के लिए दिया गया है। दक्षिण अफ्रीका में जन्मे पत्रकार को मरणोपरांत भारतीय राजनयिक और राजनीतिज्ञ वी के कृष्णा मेनन की 123वीं जयंती के अवसर पर एक कार्यक्रम के दौरान सम्मानित किया गया। इस तरह कल के प्रैक्टिस क्वेश्चन का सही आंसर है option C, G D Robert Govender. आज का पहला सवाल, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय नारकोटिक्स कंट्रोल बोर्ड के सदस्य के रूप में किसे पुनर्निर्वाचित किया गया है? सविता देशमुख, जगजीत पवाड़िया, सी प्रज्ञा जुगल या डी मनीषा राज। भारत की जगजीत पवाड़िया को अंतर्राष्ट्रीय नारकोटिक्स कंट्रोल बोर्ड में फिर से चुना गया है। पवाड़िया 2015 से आईएनसीबी की सदस्य हैं और उनका वर्तमान कार्यकाल 2020 में समाप्त होने वाला है। जगजीत पवाड़िया को 2 मार्च 2020 से शुरू होने वाले 5 साल के कार्यकाल के लिए फिर से चुना गया है। 1968 में स्थापित आईएनसीबी संयुक्त राष्ट्र के अंतर्राष्ट्रीय दवा नियंत्रण सम्मेलनों के कार्यान्वयन के लिए एक स्वतंत्र और अर्ध न्यायिक निगरानी निकाय है। तो पहले सवाल का सही आंसर है option B Jagjit Pawadia. Question number 2, IBSA Sherpa बैठक का आयोजन कहाँ किया गया? A Cochin, B Visakhapatnam, C Hyderabad या D Nagpur. IBSA India Brazil and South Africa Sherpa की नौवीं आईबीएसए त्रिपक्षीय मंत्री स्तरीय बैठक कोचीन में 3 से 5 मई में आयोजित की गई।
शेरपा ने अपनी अंतिम बैठक के बाद से आईबीएसए के तहत की गई प्रगति की समीक्षा की। साथ ही साथ आईबीएसए शेरपाओं ने संयुक्त कार्य समूहों के कामकाज की भी समीक्षा की है। इसके अलावा शेरपा ने आईबीएसए फंड द्वारा गरीबी और भुखमरी उन्मूलन पर किए गए कार्यों की सराहना भी की है, जिसने 20 देशों में फैली 31 योजनाओं को वित्त पोषित किया। आईबीएसए अकादमी फोरम का आयोजन भी 3 से 4 मई को कोचीन में ही किया गया। आपको बता दें कि आईबीएसए की स्थापना जून 2003 में की गई थी। इसका उद्देश्य एक नए अंतर्राष्ट्रीय वास्तुकला के निर्माण में योगदान, वैश्विक मुद्दों पर अपनी आवाज को एक साथ लाना और विभिन्न क्षेत्रों में संबंधों को गहरा करना है। तो इब्सा शेरपा बैठक का आयोजन कोचीन में किया गया। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर थ्री, हाल ही में किसे सर्वोच्च अमेरिकी नागरिक सम्मान दिया गया है? Charlie Sifford, Serena Williams, LeBron James या टाइगर वुड्स? अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने टाइगर वुड्स को राष्ट्रपति पदक के साथ देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान के लिए सम्मानित किया। टाइगर वुड्स गोल्फ के खिलाड़ी हैं। हमने पिछले सेशन में आपको बताया था कि टाइगर वुड्स ने मास्टर टूर्नामेंट जीतकर कुल पंद्रह खिताब अपने नाम कर लिए हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर है option D Tiger Woods. Question number fourth, हाल ही में किस देश की वायुसेना ने मिसाइलों को मार गिराने के लिए एक लेजर प्रणाली का सफल परीक्षण किया है? ए इजराइल, बी रूस, सी अमेरिका या डी चीन। हाल ही में US air force research laboratory ने न्यू मैक्सिको में अमेरिकी सेना की व्हाइट सैंड्स मिसाइल रेंज में self protect high energy laser demonstrator यानी शील्ड नामक एक लेजर प्रणाली का परीक्षण किया। इसने कई हवा से प्रक्षेपित मिसाइलों को सफलतापूर्वक मार गिराया। इस सिस्टम को सतह से हवा और हवा से हवा में लॉन्च की गई मिसाइलों से विमान की सुरक्षा के उद्देश्य से बनाया गया है। यह परियोजना 2016 में शुरू हुई थी। क्वेश्चन नंबर फोर्थ का सही आंसर है option C America. Question number fifth, get inspired get involved किसकी थीम है? ए वर्ल्ड रेड क्रॉस दिवस, B international thalassemia day, C world malaria day या डी वर्ल्ड हेल्थ डे। आज यानी 8 मई को वर्ल्ड थैलेसीमिया डे मनाया जाता है, जिसकी थीम है get inspired get involved. Thalassemia एक इनहेरिटेड ब्लड डिसऑर्डर है जो माता-पिता से बच्चों में जाता है। इसके अलावा विश्व रेड क्रॉस दिवस, जिसे रेड क्रिसेंट डे के रूप में भी जाना जाता है, हर वर्ष 8 मई को मनाया जाता है।
यह उन सभी स्वयं सेवकों के लिए है जिन्होंने अपीड़न या जरूरत में लोगों के लिए अद्वितीय योगदान दिया है। उनके द्वारा चुनी गई 2019 की थीम है हैशटैग लव। संयोग से इस दिन हेनरी डुनेंट का जन्मदिन भी है, जिन्होंने 1863 में स्विट्जरलैंड के जेनेवा में अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेशनल रेड क्रॉस कमेटी बनाई थी। उनका जन्म 8 मई 1828 को हुआ था और उन्हें नोबेल शांति पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। Question number fifth, get inspired get involved, ये थीम थी इंटरनेशनल थैलेसीमिया डे की, जबकि वर्ल्ड रेड क्रॉस डे की थीम थी hashtag love. Question number six, भारतीय मुक्केबाजों ने छत्तीसवें फेलिक्स स्टैम इंटरनेशनल बॉक्सिंग में कुल कितने पदक जीते हैं? दो, चार, छह या सात? भारतीय मुक्केबाजों ने छत्तीसवें फेलिक्स स्टैम इंटरनेशनल बॉक्सिंग में छह पदक जीते हैं। भारतीय मुक्केबाजों ने पोलैंड के वार्सो में छत्तीसवें Felix Stamp international boxing tournament में दो स्वर्ण पदक सहित कुल छह पदक जीते हैं। गौरव सोलंकी और मनीष कौशिक ने एक एक स्वर्ण जीता है। सोलंकी ने फाइनल में इंग्लैंड के विलियम कॉवले को बावन किलोग्राम वर्ग में हराया, जबकि 60 किलोग्राम वर्ग में कौशिक ने मोरक्को के मोहम्मद हमाउट को हराया। भारतीय मुक्केबाजों ने एक रजत और तीन कांस्य पदक भी जीते हैं। इस तरह क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर है ऑप्शन सी छह। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंथ की। हाल ही में किस कंपनी ने अगले पाँच वर्षों में भारत में वन डॉलर बिलियन के निवेश की घोषणा की है? पेटीएम, फ्लिपकार्ट, अमेजॉन या मास्टर कार्ड? वैश्विक कार्ड भुगतान ब्रांड मास्टर कार्ड ने भारत में अगले पाँच वर्षों की अवधि में एक बिलियन डॉलर का निवेश करने की घोषणा की है। कुल भुगतान का लगभग 350 मिलियन डॉलर भारतीय रिजर्व बैंक के आदेश के अनुसार स्थानीय भुगतान प्रसंस्करण केंद्र स्थापित करने में लगाया जाएगा, ताकि भुगतान के सभी आंकड़ों को स्थानीय रूप से संग्रहित किया जा सके। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ, इसका सही आंसर है option D Mastercard. Question number eight, हाल ही में हनी मिशन के तहत एक लाख से अधिक मधुमक्खी बॉक्सेस का वितरण किया गया। यह किसके अंतर्गत कार्य करता है? ए राष्ट्रीय महिला आयोग, बी खादी और ग्रामोद्योग आयोग, सी राष्ट्रीय कृषक आयोग या डी इनमें से कोई नहीं। केवीआईसी यानी Khadi and village industries commission ने हनी मिशन के तहत एक लाख से अधिक मधुमक्खी बॉक्सेस का वितरण किया है। खादी और ग्रामोद्योग आयोग ने हनी मिशन पहल के तहत दो साल से भी कम समय में किसानों और बेरोजगार युवाओं को एक लाख से अधिक मधुमक्खी के बॉक्सेस के वितरण का दावा किया है। आपको बता दें कि मीठी क्रांति यानी स्वीट रिवोल्यूशंस के तहत यह पहल 2017 में लॉन्च की गई थी। इसका मकसद आय के स्रोत पैदा करना है। क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर है ऑप्शन बी खादी और ग्रामोद्योग आयोग।
क्वेश्चन नंबर नाइन, माइक्रोसॉफ्ट की प्रतिष्ठित इमेजिन कप वर्ल्ड चैंपियनशिप में भारत से कौन रनर अप रहा? आकाश भडाना, वासु कौशिक, भारत सुंदल या उपरोक्त सभी? Indian student trio emerges first runner up in Microsoft's Imagine Cup World Championship. संयुक्त राज्य अमेरिका के सिएटल शहर में खेले गए Microsoft Imagine Cup World Championship में भारतीय विद्यार्थियों की तिगड़ी को दूसरा स्थान हासिल हुआ है। इस चैंपियनशिप के विजेता टीम इजी ग्लूकोज रही, जो यूएसए की टीम है। इसमें विजेता को एक लाख अमेरिकी डॉलर की राशि दी गई। आपको बता दें कि इस प्रतियोगिता में विद्यार्थियों को अपने इनोवेटिव आइडियाज का प्रदर्शन करना होता है। भारतीय छात्रों ने सेली नामक एक मास्क बनाया था, जो दुनिया का पहला स्मार्ट ऑटोमेटेड एंटी पॉल्यूशन और ड्रग डिलीवरी मास्क है। और इन तीन लोगों की तिगड़ी में शामिल थे आकाश भडाना, वसु कौशिक और भारत सुंदल। तो एक्सप्लेनेशन के मुताबिक हमारा सही आंसर है ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर टेंथ, हाल ही में 115 संयुक्त राष्ट्र शांति रक्षकों में से किन दो भारतीयों को कर्तव्य के दौरान बलिदान देने के लिए सम्मानित किया गया? A Jitendra Kumar, B Shikha Garg, C दोनों या डी इनमें से कोई नहीं। भारतीय पुलिस अधिकारी जितेंद्र कुमार और कंसल्टेंट शिखा गर्ग को संयुक्त राष्ट्र ने मरणोपरांत सम्मानित किया है। इन दोनों ने ही इथोपियन एयरलाइंस के दुर्घटनाग्रस्त होने के कारण अपनी जान गंवा दी थी। संयुक्त राष्ट्र ने कुल 115 शांति रक्षकों को बलिदान के लिए सम्मानित किया है, जिनमें ये दो भारतीय भी शामिल हैं। क्वेश्चन नंबर टेंथ का सही आंसर है ऑप्शन सी, जितेंद्र कुमार, शिखा गर्ग दोनों। बात करते हैं आज के अभ्यास प्रश्न की। आज का अभ्यास प्रश्न है, पनामा के राष्ट्रपति के रूप में किसे चुना गया है? लॉरेंटो कॉर्टिजो, रोमुला रोक्स, यास्मीन कॉलन या रिकार्डो लोम्बाना। आप अपना आंसर कमेंट बॉक्स में करना ना भूलें। कल कुछ नए सवाल और इस सवाल के जवाब के साथ हम फिर से हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार।